वह वेल्कॉम बैक आप देख रहे हैं आर पार देशका सबसे जधा देख जाने वाला शो और ट्विटर rumors से लोग रियाक्ट कर रहे और मैं शदाब आप से 30 सेकंड के पास आता हूँ फिर मैं सल्मा निजामी के पास जाता हूँ शदाब चुहान क्या आपको लगता नहीं है कि टीपु सुल्तान की बात करके मुगल की बात करकर आप इस पूरी क्रिकेट कोई की बात को जिसमें आप खुद कह रहे थे यह तो खेल है खेल को खेल की तरह देना चाहिए इसमें आप अपना एजेंडा चला रहे है आमीज जी मैंने सवाल का जवाब दिया अन्ये था मैं खेल भावना का सम्मान करता हूँ और जो विराठ तो खुद क्रिकेटर रहे हैं ना अब बाबाराजम बिल्कुल मैं क्रिकेटर रहा हूँ अच्छा जनता भी जाने मैं बड़े क्रिकेटर बैट्समें था मैं ये चीज इसपस कर दूँ जो कोहली और धोनी ने किया बाबा और रिजवान के साथ मैं भी वही करता हूँ और मैं उनके अच्छे खेल करें अब बात करते हैं टीपू सुल्तान की बात कर लेता हूँ टीपू सुल्तान के जिसने बात की वह बारत तो पाकिस्तान के मैद में टीपू सुल्तान का क्या लेना देना इससे संबित पात्रा ने मुगलों का जिकर किया था शादाप चौहान ने जिकर नहीं किया था पहले मैंने संबित का जवाब दिया है कि मुगलों के दौर गुलामी का दौर नहीं है टीपू सुल्तान मेरे लिए हीरो है आइडियल है और अगर मैं बरबाद हो जाँ टीपू के नाम पर मुझे कोई सब्सक्राइब आपबर को भी हीरो मानिया भी ठोड़ी दिर पहले शदाद पूरा वाला ने आवदार हीरो मानिया आपकी हीरो ापको हिरो धरोगों स्लताने तो प्रॉब्लम मैं मैं में कर आगे वरतय इसे अधिये अब इसक पुदोन के साथ कोई मैंना नहीं करना आपको और ढूह सब्थ प्रॉइन सानमान निजामी जी allow देखिए बहुत बड़ी बात कही अभी साइदाब जी ने उन्होंने कहा कि मुगल का जो एरा था उसे में घुलामी का एरा नहीं मानता हूं उनका मानना है कि मुगलों ने हिंदुस्तान को बसाया और दूसरा तो दूसरा उन्हें यह भी कहा कि अगर मुझे बरबाद भी होना पड़े उनके लिए तो मैं बरबाद होने के लिए तैयार हूँ आप सोचे अपने फेत के लिए अपने अपने विश्वास के लिए किसी भी हद तक चले जाना उसके लिए कुछ भी कर गुजरने की क्षमता रखना ये कुछ लोगों के अंदर है और वही हमें देखिए कोई बात नहीं ये मुगल अंग्रेजों के खिलाफ कौन सी लड़ाई लड़ रहे थे हम देख रहे थे अमीश भाई ये फिर लोग ये लोग सबके बीच में बोलते हैं और जहां तक वफादारी का विशह है इनसे हमें लेक्चर की अवश्चता नहीं है मुगल समारे लिए क्या थे मुगल का गौलामी का दौर था याना ता उसका लेक्चर हमें चौहां पर आखरी दौर है एकस्षा Kurई बेज़ेती ये तो बिल्कुल उससे जुड़ा हुआ ही नहीं था महभूबा मुफ्ती के लिए जशन में कश्मीरियों के खिलाव बुस्ता क्यों अब आप मुझे बताईए इन दोरों में अलग क्या है एक कह रहा है कि पाकिस्तान के लिए अगर जशन मना जा रहा है तो ठीक कि स्पोर्ट की ठेकेदारी जो इसरकार की बन गई है कि भई आप थोड़ी ना खेर रहे हैं क्रिकट आप कश्मीर में मैंने कहा तो बोड़ी ने क्या बोला करिकट पे कोई बयान दिया तो बताईए होते हुए कश्मीर में जो है पटाके फुटे जा रहे हैं यह आपका व पाज़ेपा इसको पॉलिटी साइज करती है और आज में अपनी बात रख सकता हूं जो है अमीज जी मैं अपनी बात रख सकता हूं जी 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 हां देखे ऐसा है कि यहां पर तीपू सुल्तान का जो महिमा मंदन बार बार किया गया तीपू वो व्यक्ति है जिसने 40,000 से ज संगार करके उनको तलवार की नोग पर जबरन उनका धर्मांत्रन कराया और अगर ऐसा कहा जाता कि वह मेरा हीरो है मतलब इस्लामिक स्टेट और तालीबान की सबसे पहले वहिचारिक परिकल्पना रखने वाले व्यक्ति को अगर नैशनल टेलिविजिन के सबसे बड़े च क्रिकेट से जैसा आप खुद कह रहे थे किसी भी खेल से क्रिकेट मैच से पॉलिटिक्स को दूर करना चाहिए लेकिन पॉलिटिक्स को आप खुदी लेकर आए हांडेट परसेंट दूर करना चाहिए अमीश जी लेकिन मैं नहीं लेकाया भारती जनता पार्टी लेके आती है भारती जनता पार्टी का समर्थक मीडिया लेका आता है जब हर खेल को मोदी से जोड़ देता है किसने जोड़ा मोदी से बताएज है आप आप जब किसमें